Hello everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. So my dear class 9th students, कैसे हैं आप सभी लोग? होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे, मजे कर रहे होंगे। गेस what, आज हम इस वीडियो में क्या शुरू करने वाले हैं? आज इस वीडियो में हम एक न्यू ब्रांड चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, that is chapter 7। Yes students, आज की इस वीडियो से हम आपकी यूनिट 3, आपकी बुक कंप्यूटर एप्लीकेशन बुक कोड 165 के थर्ड यूनिट ऑफिस टूल्स की शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें चैप्टर 7 के बारे में पढ़ेंगे, चैप्टर 7 के बारे में डिस्कस करेंगे। Right, this is professor Barkha Gupta, your computer educator for class 9th and Magnet Brains पे आपको ना सिर्फ के ट्वेल्व बल्कि CBSE in English medium, CUET, NTSE, Olympiad and other competitive exam की प्रिपरेशन कराई जाती है 100% free of cost with high quality education. इसी अच्छी बात से शुरुआत कर लेते हैं आज की इस वीडियो की, जिसमें हम चैप्टर 7 openoffice.org writer का फर्स्ट पार्ट है ना, ये जो चैप्टर का नाम है जिसमें हम ऑफिस टूल्स की शुरुआत करने वाले हैं, जो कि कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नेसेसरी सॉफ्टवेयर होता है हर किसी के लिए। किसी भी एज ग्रुप का पर्सन हो वो बेसिकली इन ऑफिस टूल्स का यूज करता है। बहुत सारे पॉपुलर ऑफिस टूल्स मार्केट में अवेलेबल है, जिनमें एक popular openoffice.org writer software है। इसका फर्स्ट पार्ट इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे और आज की इस वीडियो में हम इसके इंट्रोडक्शन को समझेंगे कि ये सॉफ्टवेयर होता क्या है, किस लिए यूज किया जाता है और पूरे चैप्टर में हमें किन किन टॉपिक्स को कवर करना है। आ गई बात समझ में? सो शुरुआत कर लेते हैं। For most people writing is an everyday occurrence. देखो, बात कर ले हम हर एक बंदे की, हर एक पीपल की, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि ये जो ऑफिस टूल्स वाला जो यूनिट है, है ना, इस यूनिट में जो भी आप टूल्स पढ़ोगे, जितने भी आप सॉफ्टवेयर्स के बारे में जानोगे ना, उनसे आप अपने स्किल्स को डेवलप कर पाओगे, ठीक है। अब जैसे राइटिंग की बात करें तो कोई भी बंदा हो उससे कुछ ना कुछ लिखना पड़ता ही है, वो उसकी नेसेसिटी होती है। जैसे आपको बात करें तो आप स्कूल में इंग्लिश की कॉपी, हिंदी की कॉपी कंप्लीट करते हो, लिखते हो ना, कॉपीज में भी, कॉपीज में क्या करते हो, वर्क लिखते हो, क्वेश्चन आंसर्स लिखते हो, एक्सरसाइज लिखते हो, ठीक है, इंग्लिश में लेटर, एप्लीकेशंस लिखते हो, नोटिस लिखते हो, आर्टिकल्स लिखते हो, है ना। उसी तरीके से एसएसटी, साइंस, हर सब्जेक्ट की कॉपीज आप कंप्लीट करते हो। कुछ ऐसे पर्सन्स होते हैं जिन्हें पर्सनल डायरी मेंटेन करने की आदत होती है, रेगुलर में जो कुछ हुआ होता है वो नोट डाउन करते चले जाते हैं डायरी में, है ना। ऐसे कुछ इंप्लॉइज होते हैं जिन्हें कुछ लेटर्स वगैरह लिखने की, मैसेजेस वगैरह लिखने की नीड होती है, ईमेल्स पोस्ट करते हैं, मैसेज ड्राफ्ट करते हैं, ये उनका जॉब रोल होता है जिनको वो रेगुलरली उनका पूरा दिन सिर्फ राइटिंग में ही जाता है। तो हर एक एज का पर्सन, उसके लिए राइटिंग नेसेसरी और कंपलसरी होती है। अब क्या होता है, ऑन पेपर जब चीज आप लिखते हो, है ना, तो क्या हो सकता है कि मिस्टेक हो सकती है। साथ ही साथ मिस्टेक के आप जब मिस्टेक को कट नहीं कर सकते हो क्योंकि आप पेन का यूज कर रहे होते हो, तो कुछ ओवर राइटिंग जैसी चीजें हो जाती हैं, टाइम कंज्यूमिंग होता है, ठीक है। पेपर पेन की जरूरत होती है, पेन खत्म हो जाएगा तो फिर आपको नया पेन यूज करना है, कुछ कॉस्ट भी वहां इन्वॉल्व होती है, है ना। लेकिन यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ, हम कंप्यूटर्स का जब यूज करते हैं, क्योंकि आजकल तो कंप्यूटर की दुनिया है, तो कंप्यूटर की दुनिया में आपको ऑफिस टूल्स मिलते हैं। क्या मिलते हैं? Office tools.
और इन ऑफिस टूल्स की मदद से आप डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर कर सकते हो जिनमें आप इस तरीके की सभी राइटिंग स्किल्स को इन्वॉल्व कर सकते हो। इवन आप इन डॉक्यूमेंट से अपने राइटिंग स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हो, वोकैबुलरी को इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है, अपनी टाइपिंग स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। ये सारी फैसिलिटी आपको ऑफिस टूल्स प्रोवाइड करते हैं। So when computer have affected our lifestyles and work patterns, this activity is also not left out. Okay, many application programs have been developed to make writing easier and smooth operation. बहुत से ऐसे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, ऐसे ऑफिस टूल्स हैं जो आपकी राइटिंग को इजी करते हैं और साथ ही आप जो भी काम कर रहे हो ना, जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रिपेयर कर रहे हो, है ना, उसको स्मूथ करते हैं। आई बात समझ में? सो, इस चैप्टर में हमने कुछ ऑफिस टूल्स के बारे में ही पढ़ना है डिटेल में। Now one such most popular program is word processor. और इस राइटिंग के लिए हम जिस स्पेशल इंपॉर्टेंट पॉपुलर प्रोग्राम की बात कर रहे हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं, वो है वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर। तो ये जो openoffice.org writer, जिसका नाम आपने चैप्टर का नाम अभी देखा, ये है क्या? ये एक फेमस वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है जिसमें आप राइटिंग कर सकते हो, डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हो। आई बात समझ में? अब मार्केट में बहुत सारे ऑफिस टूल्स होते हैं, जैसे मैं बात करूं एमएस ऑफिस की, नाम सुना होगा आपने एमएस ऑफिस का भी, है ना। एमएस ऑफिस जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के थ्रू एक ऑफिस सूट, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपको मिलता है जिसमें कुछ फर्दर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करने के लिए यहाँ पे सबसे ज्यादा पॉपुलरली जिसका यूज किया जाता है वो है एमएस वर्ड। सुना है ना नाम एमएस वर्ड का? कितने स्टूडेंट्स एमएस वर्ड पे काम भी करते हैं, आज भी बहुत ज्यादा पॉपुलर है, है ना। बिल्कुल इसी की तरह हम किसका यूज कर रहे हैं यहाँ पर, हम यूज कर रहे हैं जिस वर्ड प्रोसेसर टूल का, वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का, वो होगा आपका openoffice.org writer, ठीक है, जिसे ओपन ऑफिस सूट के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हो। आई बात समझ में अच्छे से क्लियर? तो यहाँ पे जैसे एमएस वर्ड होता है जिसमें आप डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है, इसके बहुत सारे फीचर्स होते हैं। आप जो भी लिख रहे हो कंटेंट उसे आप कम टाइम में लिख सकते हो, उसे आप cut copy paste editing formatting बहुत सारी चीजों से सजा धजा के क्रिएट कर सकते हो। और भी बहुत सारे एडवांस फीचर्स होते हैं इन वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर्स के जो आपकी जो आपको बेसिकली जो राइटिंग स्किल्स होता है उसे इंप्रूव करते हैं, आपकी वोकेबलरी को भी इंप्रूव करते हैं। ऑटोमेटिकली इसमें बहुत सारी चीजें आपको मिल जाती हैं, ऑटोमेटिकली अपडेट होता है, ऑटोमेटिकली स्पेल ग्रामर चेक हो जाता है जिससे वोकैबुलरी इंप्रूव हो सकती है, right. So word processing software क्या हुए? A word processing software provides a general set of tools for entering, editing and formatting text. आगे बात समझ में? वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर वो सारे सॉफ्टवेयर टूल्स होते हैं जिसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं, ऑप्शंस होते हैं, जिनके थ्रू आप डेटा को या फिर आपका जो भी टेक्स्ट है उसे एंटर कर सकते हो, इवन उसे आप एडिट कर सकते हो और साथ ही उसे आप फॉर्मेट भी कर सकते हो। तो वर्ड प्रोसेसर में आपको डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना होते हैं, उन डॉक्यूमेंट्स में आप टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, इस टेक्स्ट को आप एडिट भी कर सकते हो और फॉर्मेट भी कर सकते हो अपनी नीड के अकॉर्डिंग। बहुत सारे टूल्स यहाँ अवेलेबल होते हैं एडिटिंग फॉर्मेटिंग के लिए भी। Nearly all the document types that we use in our daily lives, we can create it in a word processor. Okay, अब जितने भी आप डॉक्यूमेंट के टाइप्स देखते हो ना अपने आसपास, ठीक है, मीन सपोज आप देखते हो कोई लेटर प्रिपेयर किया हुआ है, ठीक है, या फिर आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो तो वहां कोई मेन्यू कार्ड प्रिपेयर किया होता है, है ना, जिस मेन्यू में से आप देखते हो कोई लिस्ट प्रिपेयर की होती है। आप अपने स्कूल में जाते हो तो वहां पे कोई स्टूडेंट टेबल वगैरह क्रिएट होती है आपकी टीचर के पास में, ठीक है, कोई बुक्स वगैरह जो आप देखते हो ना वो भी बेसिकली किसमें टाइप्ड होते हैं, तो मोस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स जो आप देखते हो वो वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर में ही टाइप किए होते हैं, ठीक है, और एक प्रॉपर फॉर्मेटेड वे में वो सारी चीजें होती हैं। In fact our lives have been affected to a large extent by the word processor. Even हमारी जो लाइफ है वो भी क्या है, वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर के इर्द गिर्द ही है। क्लियर? हर कोई पर्सन, जैसे मैंने आपको बताया कि आपको कुछ भी टाइप करना है, व्हाटएवर, आपको कोई बर्थडे इनविटेशन के लिए लेटर बनाना है, आपको कोई प्रोजेक्ट दिया है उसका फ्रंट पेज बनाना है बढ़िया सा, या फिर आपको कोई ड्राइंग वगैरह भी बनानी है, आजकल तो वर्ड प्रोसेसर ड्राइंग को भी सपोर्ट कर रहे हैं, कोई डायग्राम वगैरह ड्रॉ करना है आपको तो डायग्राम भी आप ड्रॉ कर पाओगे, ठीक है। ये आपकी बात हुई है ना। तो स्कूल स्टूडेंट, कॉलेज स्टूडेंट, या फिर हम बात कर लें कोई आर्टिस्ट हो सकता है वो भी इसका यूज करता है, scientist, dentist, every person, every person इस सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं और सभी के लिए इक्वली अवेलेबल होता है। ऐसा भी नहीं है कि किसी स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल है तो किसी और पर्सन के लिए अवेलेबल नहीं है। हर कोई इसका कॉमनली यूज करता है, सिर्फ और सिर्फ राइटिंग के पर्पज से, सिर्फ और सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर करवाने के लिए। आगे बात समझ में। So therefore it is suggested generally that every person must be aware of word processing and its feature. तो हर कोई बंदा जिसे लिखने का शौक है, जो डेली में कुछ ना कुछ लिखता है, कुछ पेज पे कंटेंट प्रिपेयर करता है, तो उसके लिए वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो एक राइटिंग स्किल्स को डेवलप करने के लिए बहुत टॉप सॉफ्टवेयर है जिसमें बहुत सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं, है ना। और इसे सीखने के लिए भी कोई बहुत ज्यादा आपको प्रोग्रामिंग नॉलेज का या इसकी जरूरत भी नहीं होती। ऐसा भी नहीं है कि आपको कोई प्रोग्रामिंग या कोई कोडिंग लैंग्वेज सीखना पड़ जाएगी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए। नॉर्मल जो बेसिक्स होता है कंप्यूटर का, यदि वो आपको क्लियर है ना, तो आप इस सॉफ्टवेयर पे इजीली वर्क कर सकते हो। सो, अभी तक हमने क्या समझ लिया, अभी तक हमने यूनिट वन और यूनिट टू है ना, बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जिसमें कंप्यूटर होता क्या है, कितने टाइप के होते हैं, हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, कंप्यूटर का पूरा फंडामेंटल, पूरा बेसिक समझ लिया है ना। उसी के साथ हमने सेकंड यूनिट में कंप्यूटर्स को नेटवर्किंग में कैसे कनेक्ट होता है, कितने टाइप के नेटवर्क होते हैं, क्या क्या इंटरनेट की फैसिलिटीज होती हैं जिनका यूज आप कर सकते हो। तो हमने कंप्यूटर्स और नेटवर्क के बारे में डिटेल में सारी चीज अच्छे से जान ली, तो एक बेसिक्स हमने बहुत अच्छे से समझ लिया।
अब इस कंप्यूटर का यूज कैसे कर रहे हो आप? तो कंप्यूटर का यूज किया जा रहा है ऑफिस टूल्स के साथ में, मतलब ऑफिस टूल्स आपको फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। कंप्यूटर्स, लैपटॉप, पीसी की मदद से आप अपने राइटिंग स्किल्स को डेवलप कर सकते हो, है ना। आपके जो भी डेली के राइटिंग वर्क होते हैं उसे इजी और स्मूथ बना सकते हो। तो ये फैसिलिटी आपको ऑफिस टूल्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जिनमें हम इस चैप्टर में वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर के बारे में जानेंगे, जैसे आपके चैप्टर में ओपन ऑफिस की बात की जा रही है, ठीक है। So this chapter is dedicated to word processing and word processor. तो ये जो होल चैप्टर है वो आपका वर्ड प्रोसेसिंग या वर्ड प्रोसेसर पर ही डेडिकेटेड है। मोस्ट पॉपुलर यदि हम बात करें तो एमएस वर्ड हर जगह आपको देखने को मिलेगा। ये एमएस वर्ड का ही एक पिक्चर मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है एंड होप आप में से कुछ स्टूडेंट्स ही होंगे जिन्होंने नहीं देखा होगा एमएस वर्ड, बाकी ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स ने एमएस वर्ड के बारे में सुना भी होगा, देखा भी होगा, काम भी किया होगा। कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपने एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर पे अपने स्कूल के प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज वगैरह डिजाइन किया या किसी और से करवाया है, करवाया भी होगा, हो सकता है किसी सीनियर से या किसी आप कैफे वगैरह गए हो तो उस बंदे ने भी एमएस वर्ड का ही यूज किया होगा। इस तरीके का कुछ सॉफ्टवेयर है जिसमें आप कंटेंट को ऐड करते हो। ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट, एक व्हाइट पेपर की तरह ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट दिखता है जिसपे आप ब्लैक कलर से कुछ, अ, कंटेंट प्रिपेयर करते हो, है ना। सो इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, वर्ड प्रोसेसर और वर्ड प्रोसेसिंग के बारे में डिटेल में डिस्कस करना है। तो हमें इस चैप्टर का मोटिव तो क्लियर हो गया है, और ऑल्सो इस चैप्टर में आपको क्या डिस्कस करना है, इस चैप्टर में आपको इंट्रोड्यूस होगा डिफरेंट काइंड्स के डॉक्यूमेंट्स के बारे में that you can create with word processor and the features that you will find within the word processor. तो वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर के बारे में तो हम जानेंगे इस चैप्टर में, साथ ही आपको कौन-कौन से फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, है ना, कौन-कौन से इसके एडवांस फीचर्स होते हैं, किस तरीके से आप इस सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हो, ठीक है, अपने राइटिंग स्किल्स को डेवलप करने के लिए, कुछ भी टाइप करने के लिए, एडिट करने के लिए, फॉर्मेट करने के लिए कैसे सॉफ्टवेयर का यूज करना है, वो भी सब इस चैप्टर में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। Now this chapter is going to discuss work processing skills through Open Office ORG Writer, also known as Double O Writer or simply Writer. तो open office, uh, dot O R G, जैसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी वैसे ओपन ऑफिस है, इसका जो सॉफ्टवेयर है वो राइटर सॉफ्टवेयर है, तो इसे हम ओपन ऑफिस राइटर के नाम से भी जानते हैं या सिंपली आप इसे राइटर भी कहते हो। बिल्कुल वैसे जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का वर्ड सॉफ्टवेयर आप यूज करते हो, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट नाम सुने ना, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट के नाम से जानते हो, बिल्कुल वैसे ही ओपन ऑफिस सूट के हम राइटर, इंप्रेस, कैल्क्स को जन-, अ, यूज करेंगे, ठीक है। ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर हम आगे पूरी यूनिट में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो कुछ ऑफिस टूल्स जो ओपन ऑफिस आपको प्रोवाइड करता है, यदि हम इसे माइक्रोसॉफ्ट से कंपेयर करें है ना। तो माइक्रोसॉफ्ट में जिस सॉफ्टवेयर को आप वर्ड से जानते हो, वर्ड के नाम से जानते हो, एमएस वर्ड के नाम से, ओपन ऑफिस में उसी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर को हम राइटर कहते हैं, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट में जिसे आप एक्सेल के नाम से जानते हो, जिसमें वर्कशीट होती है जिसपे आप टेबुलर डेटा प्रिपेयर कर सकते हो, ओपन ऑफिस में हम उसे कैल्क के नाम से या कुछ कैल्सी भी कहते हैं, इस नाम से जानते हैं, ठीक है। वहीं हम बात कर लें एमएस वर्ड में पावर पॉइंट की। अब पावर पॉइंट सॉफ्टवेयर तो सभी को बहुत अच्छा भी लगता होगा, सभी ने वर्क भी किया होगा जिसपे आप स्लाइड्स वगैरह बनाते हो। तो ओपन ऑफिस में वही सेम सॉफ्टवेयर आपको इंप्रेस के नाम से मिलेगा, ठीक है। तो Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, इसी के कंपैरेटिवली हम ओपन ऑफिस में यूज कर लेते हैं ओपन office writer को, ओपन ऑफिस कैल्क को, ओपन ऑफिस इंप्रेस को, और यही आपके सिलेबस में है। सो देखो यहां पर भी एक पॉइंट आता है कि हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स के बुक्स में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट हो, कुछ स्टूडेंट्स की बुक में ओपन ऑफिस हो। तो ये ध्यान से सुन लो, दुनिया का कोई सा भी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है ना, दुनिया का कोई सा भी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर जिसकी मैं यहां पर बात कर रही हूं, चाहे फिर वो राइटर हो या वर्ड हो, एमएस वर्ड हो, राइटर हो या कोई और, लिब्रे ऑफिस में भी होते हैं ना, लिब्रे ऑफिस भी एक सूट है जिसमें आपको ये वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जैसे सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं। इवन आपको ऑनलाइन भी मिल जाते हैं। डॉक्यूमेंटेशन के लिए हम यहाँ पे ऑनलाइन यूज करते हैं किस सॉफ्टवेयर का, गूगल डॉक्स का। सुना है ना नाम आपने, गूगल डॉक्स का यूज कर लेते हो आप कब, जब आप ऑनलाइन एक्सेस करना चाहते हो तो। ऐसे शीट्स के लिए हम गूगल शीट्स का यूज कर लेते हैं, है ना। पावर पॉइंट के लिए आप गूगल स्लाइड्स का यूज कर लेते हो। चाहे कोई सा भी सॉफ्टवेयर आप यहाँ पे यूज कर रहे हो, यदि मैं बात कर रही हूँ वर्ड प्रोसेसर की, तो सभी की वर्किंग सिमिलर होती है, ठीक है। राइटर की बात करें, गूगल डॉक की बात करें, वर्ड की बात करें या लिब्रे ऑफिस की बात कर लें, सभी जगह आपको डॉक्यूमेंट ही बनाना है। सभी के फीचर्स भी इवन सेम होंगे, कुछ छोटे मोटे फीचर्स की प्लेस अलग होगी, है ना, उनको शो करने का, प्रेजेंट करने का तरीका अलग होगा उनकी स्क्रीन पर, ये डिफरेंस होता है। बाकी काम तीनों चारों सभी एक जैसे करते हैं। यदि मैं बात कर लूं कैल्स की, एक्सेल की या फिर गूगल शीट की, तो इनका भी काम स्प्रेडशीट को ही जनरेट करने का होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कैल्क और एक्सेल कुछ अलग अलग परफॉर्म कर रहे, कोई अलग एक्शन है इनका, है ना। सो होप मेरी बात आपको अच्छे से समझ में आ रही है। और इवन इतना भी मैं आपसे कहूंगी कि इनमें से यदि आप किसी एक सॉफ्टवेयर को, इनमें से यदि आप किसी एक सॉफ्टवेयर को, एक वर्ड प्रोसेसर को भी अच्छे से समझ लेते हो ना, तो कोई से भी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर पे काम करना आपके लिए टिपिकल नहीं होगा। बहुत ईजी वे में आप उसे कंप्लीट कर पाओगे। So I am going to tell you like कि हम इस चैप्टर में जिसे पढ़ने वाले हैं वो ओपन ऑफिस के राइटर को पढ़ेंगे, जो एमएस वर्ड के इक्विवेलेंट है। चाहे आप एमएस वर्ड को बहुत अच्छे से जानते हो तो आपको ये समझना बिल्कुल भी टफ नहीं होगा, या फिर आप ओपन office writer को अच्छे से समझ लोगे तो एमएस वर्ड पे काम करना आपके लिए बिल्कुल भी टिपिकल नहीं होगा। ऑलमोस्ट सिमिलर ही सब काम करते हैं। आई बात समझ में? तो काम की चीज आपको क्या सीखनी है, काम की चीज आपको इस चैप्टर से सीखनी है कि इस सॉफ्टवेयर को यूज कैसे किया जाता है, कैसे इनके टूल्स को, इनके फीचर्स को एक्सेस किया जाता है, कौन सा टूल किस काम के लिए यूज किया जाता है, कैसे आप टेक्स्ट को, जो डॉक्यूमेंट आप प्रिपेयर कर रहे हो उस डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट को एंटर करते हो, एडिट करते हो, फॉर्मेट करते हो।
आई बात समझ में? तो इस चैप्टर का होल मोटिव सिर्फ इतना ही है कि आप open office writer में जो भी डॉक्यूमेंट बनाते हो उसमें आप टेक्स्ट को कैसे एंटर करोगे, कैसे एडिट करोगे, कैसे फॉर्मेट करोगे। यदि ये चीज आपको आ गई तो आप बाकी के सारे टूल्स को बहुत इजीली यूज कर पाओगे। मींस फिर आप चाहे एमएस वर्ड यूज करो, गूगल डॉक यूज करो, कुछ भी यूज करो, आप वहां पे भी डॉक्यूमेंट इजीली प्रिपेयर कर पाओगे। आ गई बात समझ में? तो बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है इस चीज को लेकर कि मैम हमें एमएस वर्ड आता है या हमें ओपन ऑफिस आता है तो क्या करें, इसमें क्या डिफरेंस है, उसमें क्या डिफरेंस है, कोई बहुत ज्यादा बिगर डिफरेंस नहीं है। नाउ अब इस चैप्टर में हमें किन किन टॉपिक्स को कवर करना है, तो आगे आने वाली होल वीडियोस जो आपको इस चैप्टर पर बेस्ड मिलेंगी वो आपको सभी इन्हीं टॉपिक्स पर डिटेल में मिलेंगी। ठीक है, जैसे all the topics we cover in this chapter are introducing to word processor. Introduction chapter का हमने डिस्कस कर लिया है। अब Next Video में हम वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर होते क्या हैं, कैसे आप इसका यूज कर रहे हो, इसके क्या-क्या फीचर्स हैं जो आपको मिल रहे हैं। आई बात समझ में? डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करने के लिए आप कैसे अपने राइटिंग स्किल को डेवलप कर पा रहे हो, क्या ये सॉफ्टवेयर आपको फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, क्यों इतना पॉपुलर है, क्यों हर कोई इसका यूज कर रहा है, उसके आंसर आपको इस वीडियो से मिल जाएंगे। यदि आंसर्स जानना चाहते हो तो Next Video को बिल्कुल मिस मत करना। Then उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर पे काम कैसे करना है। फीचर्स जान लिए कैसे क्या काम करता है ये, लेकिन अब इस सॉफ्टवेयर को एक्सेस कैसे करोगे, यूज कैसे करोगे, अपने कंप्यूटर सिस्टम पे कैसे एक्सेस करने वाले हो, ठीक है, कैसे इनके फीचर्स को, जो फीचर हमने यहाँ पढ़े उन फीचर्स को एक्सेस करोगे। तो हम यहाँ पे समझेंगे कि कैसे इस सॉफ्टवेयर को आप स्टार्ट करोगे और एक्सेस करोगे। Next Video में हम जानेंगे वर्ड प्रोसेसिंग की टर्मिनोलॉजी, कि open office writer में वर्ड प्रोसेसर किन टर्मिनोलॉजीज पर काम करता है। ठीक है, तो डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज है यहाँ पर, है ना, मार्जिन, कर, columns, alignments, header, footer, bold, italic, underline, बहुत सारी चीजें जो टर्मिनोलॉजी में इंक्लूड होती हैं। उसी के साथ डॉक्यूमेंट्स को कैसे एडिट करोगे, कुछ गलती हो गई आपसे या कुछ मिस्टेक से आपने लिख दिया, या लिखने के बाद आपको पता चल रहा है कि इसको हटाना, कुछ और लिखना है या कुछ और आना चाहिए, होता है ना जनरली, तो आप कैसे एडिट कर सकते हो, या फिर आप फॉर्मेटिंग भी अप्लाई कर सकते हो। जैसे आपने सपोज चैप्टर का नाम लिखा या कोई टाइटल या कोई हेडिंग लिखी, तो हेडिंग को आपको थोड़ा डिफरेंट शो करवाना है, तो आप उस हेडिंग का कलर बदल सकते हो, उस हेडिंग का स्टाइल बदल सकते हो, उस हेडिंग को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हो। ऐसे कुछ फॉर्मेटिंग फीचर भी यहाँ पर मिल जाते हैं। तो यदि आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझनी है, open office writer को अच्छे से जानना चाहते हो, तो Next Video में आपको ये सारे टॉपिक्स डिटेल में मिलेंगे। मतलब पूरे चैप्टर की अलग-अलग वीडियोस में मैं डेडिकेटेड आपको ये सारी चीजें प्रोवाइड करने वाली हूँ। सो बिल्कुल बिल्कुल भी आपको वीडियोस एक भी इस यूनिट की, इस चैप्टर की मिस नहीं करना है, क्योंकि यहां से आपका प्रैक्टिकल पार्ट शुरू होगा स्टूडेंट्स। अब ये मत सोचना कि मैम जो ये बोल रही है तो सिर्फ थ्योरी पढ़ाने वाली है, बिल्कुल नहीं स्टूडेंट्स, थ्योरी के साथ साथ हम प्रैक्टिकल्स भी करेंगे। जब मैं आपको थ्योरी वाला चैप्टर पढ़ाऊंगी, है ना, या वीडियो बताऊंगी, तो उसके तुरंत बाद आपको प्रैक्टिकल करके देखना होगा। जो भी आपके पास लैपटॉप, पीसी, डेस्कटॉप, आपका कंप्यूटर, उस पर आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हो, ताकि आप उस चीज को क्रिस्टल क्लियरली समझ सको। ऐसा नहीं कि बस आपने थ्योरी समझ ली, आई बात समझ में? तो जितना आप थ्योरी को समझते हो उससे ज्यादा आप प्रैक्टिकली समझ पाते हो, राइट। तो इसके लिए मैं आपको प्रैक्टिकल भी प्रोवाइड करूंगी, बट प्रैक्टिकल समझने के पहले हमें टॉपिक के बारे में तो नॉलेज होना चाहिए ना कि एक्चुअली हम पढ़ के आ रहे हैं, इसका क्या मतलब है, राइट। तो आगे आने वाली वीडियो में आपको इस पूरे चैप्टर्स के डिटेल वीडियोस मिल जाएंगे, चैप्टर का मोटिव क्या है, क्या प्रोवाइड कर रहा है, है ना, ये आपके लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट था। सो इंट्रोडक्शन होप आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर है। Next Video को देखना बिल्कुल बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम उसमें वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर के फीचर्स को डिस्कस करेंगे एंड आफ्टर दैट हम इसके प्रैक्टिकल को भी डिस्कस करेंगे। सो Magnet Brains आपको ना सिर्फ के ट्वेल्व बल्कि CBSE in English medium, CUET, NTSC, Olympiad and other competitive exam की प्रिपरेशन करवाता है 100% free of cost with high quality education. इसी के साथ आप सारे वीडियो लेक्चर्स को, मींस अभी तक हमने 1 टू 6 पूरे चैप्टर्स खत्म कर लिए हैं, है ना, तो सभी चैप्टर्स के यदि वीडियो लेक्चर्स को आपको देखना है तो यूट्यूब प्लेलिस्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाना है, वहां से एक्सेस कर सकते हो, या फिर आप magnet brains dot com website का यूज कर सकते हो, या फिर आप मोबाइल ऐप को भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। कहीं से भी कोई पेमेंट आपको नहीं करना है, मजे से कितनी भी बार सारी वीडियो लेक्चर्स को आप देख सकते हो, राइट। यदि आप books, e books, notes, e notes को एक्सेस करना चाहते हो तो उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इजीली एक्सेस कर सकते हो। यदि कुछ लेटेस्ट अपडेट या रीसेंट अपडेट चाहते हो तो आप फॉलो कर सकते हो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को, like Facebook, Instagram, Twitter, Telegram जैसे पेजेस को भी। और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि Next Video की लिंक आपको मिल जाए, नोटिफिकेशन आपको आ जाए, राइट, ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सको और साथ ही साथ अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सको। मिलेंगे Next Video में, till then stay stay, thank you so much.